स्टोरी टाइम E.N.D.I. उत्तरवदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ बच्चों आप बॉड़ी के डिफरेंट पार्ट्स के नाम तो जानते ही होंगे जैसे इन पार्ट्स और बॉड़ी के डिफरेंट डिफरेंट काम होते हैं जैसे वी सी विद आवा आईज लिसन विद आवा इयर्स और राइड विद आवा हैंज तो बच्चों आओ देखते हैं कि अपने को बड़ा दिखाने के लिए ये बॉड़ी पार्ट्स कैसे एक दूसरे से लड़ने लग जाते हैं वन्स अपन अ टाइम बॉड़ी के सारे पार्ट्स आपस में बात कर रहे थे बातों ही बातों में सभी बॉड़ी पार्ट्स ने स्टमक से कहा तुम तो कुछ करते धरते हो नहीं पूरा हाड वक हम करते हैं और तुम बस बैठ कर सारा फूड चट कर जाते हो आप्टर लिस्निंग टुइट स्टमक ने कहा अरे भाई आम अल्सो डूइंग माई वक फूड को डाइजेस्ट करना यानी पचाना भी तो काम ही है मैं कोई आराम थोड़े न कर रहा हूँ स्टमक की बात सुनकर लेक्स ने कहा अब बारी आई हैंड की हम और हमारी फिंगर्स अल्डे लॉग हाद वर्क करते हैं और हमारे हाद वर्क का सारा फूड स्टमक चट कर जाता है मैं तो स्मेल करके अच्छे फूड की पैचान करती हूँ और सास भी लेती हूँ ये सब बात सुनकर भला माउथ कैसे चुप रहता तो अट लास्ट उसने भी कहा फ्रेंट्स आप सब एकदम सही बात कह रहे हैं मैं मेरे जॉज और टीद भी फूड को अब नहीं चबाएंगे लेट अस सी स्टमक को खाना कैसे मिलता है इस प्रकार सारे पार्ट्स ऑब बाडी ने अपना अपना वग करना छोड़ दिया फिर जानते हो क्या हुआ बच्चो सारे पार्ट्स ऑब बाडी के काम ना करने की बज़ा से स्टमक को फूड नहीं मिल पा रहा था डियू टू दिस सारे पार्ट्स ऑब बाडी धीरे धीरे वीक होने लगे ना तो आइस ठीक से देख पा रही थी और ना लेक्स सही से वॉक कर पा रहे थे बैचारा माउथ भी सही से कुछ नहीं बोल पा रहा था चुप चुप सा रहने लगा था फिर एक दिन माउथ ने सभी पार्ट्स ऑब बाडी को समझाया यह सुनकर सारे पार्ट्स ऑब बाडी ने अपना अपना फंक्शन फिर से स्टार्ट कर दिया धीरे धीरे सफिर से पहले जैसे हेल्दी और स्ट्रॉंग हो गए तो कैसी लगी स्टोरी आपको? दिड यू इंजॉइ इट? तो चलो बच्चों एक पोएम रिसाइट करते हैं टेन लिटल फिंगर्स और टेन लिटल टोज विडवको्क पनागा उभ लोगी बनाजाईट कर दोज बही करते ह понятно दो बनाजाए जो दोल टी इन लिटल फिए लिटल म वाथ विबस्वा जोफ वहा ही। लोगी लिपस और लोग झूओ infiltि रिएर लिए फियर, इना बतिए हैर बाद। झालाँ!